दोस्तों, स्वागत है आपका the beautiful nature पर। दोस्तों, ये स्क्रीन पर आप प्लांट देख रहे हैं, ये है begonia Arabian sunset. तो बहुत ही सुंदर पौधा होता है। इसके पत्तों की वजह से इसको सभी लोग इसको लगाना पसंद करते हैं। ये इंडोर और आउटडोर दोनों में चलता है, लेकिन आउटडोर में इसको फिल्टर सनलाइट में रखना पड़ता है। तो आज हम आपको बताएंगे कि इसको कटिंग के ज़रिए किस तरीके से ग्रो किया जा सकता है। सबसे पहले आपने इसे कटिंग लेनी है। अपने ध्यान रखें कि कटिंग के जो नीचे का पोर्शन, इसका बॉटम सिरा होता है, वहाँ पर इसका नोड एरिया ज़रूर होना चाहिए। तो अब कटिंग हमने ले रखी है। अब ये हमारे पास सॉइल मीडिया है फिफ्टी फिफ्टी का, फिफ्टी परसेंट इसमें सैंड है और फिफ्टी परसेंट इसमें garden सॉइल है। अक्सर दोस्तों लोग कमेंट करके पूछते हैं कि हमारी कटिंग नहीं लगती। दोस्तों, सबसे पहले तो कारण होता है बड़ा मिट्टी का। मिट्टी जो है वो जिसमें आप कटिंग लगाएंगे तो ऐसा नहीं है कि कहीं से भी मिट्टी उठाई और उसमें कटिंग लगा दी, गलत बात है ये। हम जो मिट्टी प्रयोग करते हैं वो मिट्टी हमने ऑलरेडी सुखा कर रखी होती है और सैंड जो होती है उसको भी हमने सुखा कर रखा होता है। उसके बाद जब कभी कटिंग लगानी होती है तो हम उनमें से जितनी सैंड की मात्रा चाहिए उतनी हमें मिट्टी की मात्रा चाहिए, तो उन दोनों को हम कलेक्ट करके पॉट में लगा देते हैं और किसी किस्म का कोई भी कंपोस्ट जो है इसमें नहीं डालते हैं, क्योंकि कंपोस्ट डालोगे तो कटिंग जो है आपकी वो सड़ जाएगी। कंपोस्ट तो सिर्फ जब पौधे में जड़ें आएंगी तो जड़ों के ज़रिए ही वो कंपोस्ट को कलेक्ट करता है, तो तब उसकी प्रॉपर ग्रोथ होती है। तो सबसे बड़ा कारण ये होता है कि हमारी कटिंग जो है वो लगने से पहले ही सूख जाती है या गल जाती है। दोस्तों, आज इसको लगाए हुए बीस दिन करीब हो चुके हैं। ये देखिए, इसमें ग्रोथ होना शुरू हो गई है। नीचे बॉटम से भी इसकी नई पत्तियां निकलना शुरू हो गई हैं और अपर पोर्शन से भी इसकी नई पत्तियां निकलना शुरू हो गई हैं। तो क्योंकि इनके पत्तों का रंग जो है वो बहुत ही कुछ गहरा टाइप है इसका, रेडिश सा, तो क्या करना है कि आपने इसको लगाने के लिए पॉट भी कुछ इस हिसाब से चूज़ करना है कि इसकी आउटलुक जो है वो देखते ही बने। के लिए हमने ये वाइट पॉट जो है वो ले रखा है, इसमें हम इसको लगाएंगे। ये देखिए, इसमें जड़ें आ चुकी है। नेचुरली है कि इसकी ग्रोथ हो चुकी है तो जड़ें भी इसकी आई होंगी, लेकिन इसको हम ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करेंगे क्योंकि गर्मी का मौसम है। तो इसको सिंपली हम इसमें लगा देंगे इनको वन बाई वन करके, और उसके बाद पानी दे के इनको दो या तीन दिन के लिए इनको फुल शेडेड एरिया में रखेंगे। तो तब तक इसकी जड़ें जो है वो अपनी जगह ले चुकी होंगी। उसके बाद जो है चाहे आप इसको फ़िल्टर सनलाइट में रखिए, तब भी ये बहुत अच्छी ग्रोथ करेगा।
और या फिर आप इंडोर में कहीं रखना चाहते हैं तो वहाँ पर ब्राइट लाइट होनी चाहिए, तो वहाँ भी ये प्लांट जो है बहुत अच्छे तरीके से चलेगा। दोस्तों साथ में आपको मैं ये बता दूं कि ये पौधा जो है वो बाकी पौधों के कंपैरेटिवली थोड़ा कॉस्टली होता है। इसकी इतने छोटे छोटे पौधे जो हैं वो भी हंड्रेड रुपीज़ से स्टार्ट होके अप टू फाइव हंड्रेड तक ये पौधा मिलता है। वो देखिए हमने फ्री में इसमें दो पौधे अब ऐड कर लिए। तो इस तरीके से आप भी इसको कोशिश कीजिए, तो नए पौधे जो है वो आप बगीचे में फ्री में आप ऐड कर सकते हैं। एक बार आपको रिस्पॉन्स इसका अच्छा नहीं मिलता तो सेकंड टाइम दोबारा फिर इसको कीजिए। तो ये थी जानकारी कि Begonia Arabian Sunset कैसे ग्रो करें। इसी के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद।